T20 world cup को नया चैंपियन मिल गया है। जी हां, ऑस्ट्रेलिया ने रविवार को फाइनल मुकाबले में न्यूजीलैंड को आठ विकेट से हराकर वर्ल्ड कप अपने नाम कर लिया है। आपको बता दें, पांच बार की वनडे वर्ल्ड चैंपियन ऑस्ट्रेलिया पहली बार T20 वर्ल्ड कप जीती है। ऑस्ट्रेलिया टीम ने न्यूजीलैंड से मिले एक सौ तिहत्तर रनों के लक्ष्य को अठारह ओवर में दो विकेट खोकर हासिल कर लिया। ऐसे में मिचेल मार्श सतहत्तर और ग्लेन मैक्सवेल अट्ठाईस रन पर ही आउट हो गए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी ऑस्ट्रेलिया की शुरुआत अच्छी नहीं रही, लेकिन कप्तान एरॉन फिंच सिर्फ पांच रन बनाकर ट्रेंट बोल्ट की गेंद पर आउट हो गए। वहीं पंद्रह रन पर पहला विकेट गिरने के बाद मिचेल मार्श और डेविड वार्नर ने दूसरे विकेट के लिए बानवे रन जोड़कर जीत की नींव रखी। वार्नर ने अड़तीस गेंद पर तिरपन रन बनाए। उन्होंने चार चौके और छह छक्के भी लगाए और इसी तरह न्यूजीलैंड को हराते हुए ऑस्ट्रेलिया ने ये T20 का वर्ल्ड कप अपने नाम कर लिया।